हेलो फ्रेंड्स, जय श्री महाकाल। मैं सार्थक शुक्ला आप सभी का स्वागत करता हूं YouTube channel study with shipratire पर। दोस्तों, हम मैथ्स में फ्रैक्शंस के क्वेश्चन सॉल्व कर रहे थे। इसके पहले वाले वीडियो में मैंने आप लोगों को smallest fraction and largest fraction निकालना सिखाया था एलसीएम मेथड से और डिफरेंस मेथड से, और आपको ये दो क्वेश्चन मैंने होमवर्क में दिए थे। दोस्तों चलिए आज आपको मैं तीसरा डिफरेंस जो लास्ट है क्रॉस Multiplication Method वो भी सिखा देता हूँ, क्योंकि जो होमवर्क में मैंने आपको एक क्वेश्चन दिया था उसमें क्रॉस Multiplication Method लग रही थी। अब दोस्तों आप कहेंगे कि मैंने क्रॉस Multiplication Method तो बताई नहीं थी। तो दोस्तों पिछले वीडियो में मैंने आपसे एक चीज़ कही थी कि मैंने क्ल-, पाँच, चार से पाँच क्लास में डेसिमल एंड fraction क्लास जो है वो कंप्लीट करवाई थी और उसकी जो लिंक थी वो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करवाई थी। तो बहुत सारे बच्चों ने देखी, लेकिन कुछ बच्चों ने नहीं देखी, जिस वजह से उनके आंसर्स नहीं आ पाए। तो फ्रेंड्स, जब भी आपसे कहा जाए कि डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक प्रोवाइड की गई तो आप पहले उसे देखें, क्योंकि उसमें क्या है बेसिक आपका बहुत अस-, अच्छे से कवर हो जाएगा। ठीक है, चलिए तो फिर मैं आप लोगों को होमवर्क के जो क्वेश्चन हैं वो पहले सॉल्व करवा देता हूँ, फिर उसके बाद हम आज के क्वेश्चन लेंगे। ठीक है, चलिए तो पहला क्वेश्चन है फाइंड द स्मॉलेस्ट fraction, सबसे छोटी भिन्न ज्ञात करें। तो इनमें से सबसे छोटी भिन्न यानी कि सबसे छोटा fraction कौन सा होगा? तो सबसे पहले हम देखते थे एलसीएम मेथड। तो एलसीएम मेथड देखें तो यहाँ पे 15 है, 33 है, 13 है, तो 33 और 13 आ गया यहाँ पे। अब दोस्तों अगर आप इसका एलसीएम लेने जाएँगे तो बहुत बड़ा एलसीएम आएगा, तो ये एलसीएम मेथड से सॉल्व नहीं होगा। अब हम डिफरेंस देखें तो ये संख्या भी बड़ी बड़ी है, 15 में से 8 गए तो 7 बचेंगे, 33 में से 14 गए, 13 में से 7 गए और 13 में से 11 गए। तो दोस्तों यहाँ पे संख्या जो है वो बड़ी बड़ी आ रही है, तो इतनी बड़ी संख्या कभी भी नहीं आती है डिफरेंस मेथड में। अगला बचा लास्ट क्रॉस Multiplication Method. तो क्रॉस Multiplication Method कैसे सॉल्व करते हैं दोस्तों मैं आपको बताता हूँ। पहली संख्या को आपको पहले दूसरी संख्या के साथ इंटू करना है, वो मैं समझाता हूँ कैसे क्रॉस करना है। क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मतलब दोस्तों समझते हो ना, 8 का इंटू 33 से, 15 का इंटू 14 से। तो अपने को पहले 8 का इंटू 33 से करना है, फिर 15 का इंटू 14 से करना है। मैं आपको बताता हूँ कैसे, लिख के समझाता हूँ दोस्तों ताकि आपको कंफ्यूजन ना हो। आठ बटे पंद्रह और इसके आगे लिखेंगे अपन चौदह बटे तैंतीस। अभी केवल दो संख्या, ठीक है ना, अभी केवल दो संख्या। अब पहले 8 का इंटू किससे करेंगे, 33 से करेंगे तो कितना आ जाएगा 264, और 15 का इंटू फिर 14 से करेंगे तो कितना बचेगा 210। अब हमें सम-, दोस्तों क्या निकालनी है, छोटी भिन्न निकालनी है। तो इन दोनों में से छोटी संख्या क्या है 210, यानी कि अभी ये चौदह सौ ते-, चौदह बटे तैंतीस, चौदह बटे तैंतीस अपने पास रहेगा। ठीक है, इसके बाद हम इसका इंटू किससे करेंगे, सात बटे तीन से।
सॉरी सॉरी दोस्तों, सात बटे तेरह से, ठीक है, सात बटे तेरह से इसका इंटू करेंगे तो पहले इंटू हम फिर से वापस से काय से करेंगे, चौदह का तेरह से, चौदह का तेरह से इंटू करेंगे तो दोस्तों आपका आंसर आएगा वन एटी टू, और तैंतीस का इंटू सात से करेंगे तो आपका आ जाएगा दो सौ इकतीस, ठीक है। अब इन दोनों में से छोटी संख्या क्या है, वन एट्टी टू, तो फिर से इसको इसे लिख लेंगे चौदह बटे तैंतीस। और अब जो ये बचा आपका आखिरी जिसको आपको इंटू करना है, ठीक है दोस्तों, हम यहाँ पे छोटी संख्या इसलिए ले रहे हैं बार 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 क्योंकि यहाँ पे छोटा भिन्न पूछी है, बड़ी पूछी होती तो हम बड़ी संख्या लेते हैं, ठीक है। तो फ्रेंड्स चौदह को तेरह से इंटू करेंगे तो एक सौ बयासी हो जाएगा, और तेरह को ग्यारह से इंटू करेंगे तो आपका हो जाएगा तीन सौ तिरसठ। अब इनमें से छोटी संख्या क्या है, चौदह बटे तैतीस। अब दोस्तों इसके आगे कोई सी संख्या बच रही नहीं बच रही ना, तो इसका मतलब आपका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, चौदह बटे तैतीस सबसे छोटी भिन्न है, ठीक है फ्रेंड्स। ठीक है फ्रेंड्स, ये इस तरीके से होगा क्रॉस Multiplication Method से। चलिए अब दूसरा क्वेश्चन हम सॉल्व कर लेते हैं। जिन भी बच्चों ने कमेंट्स बॉक्स में आंसर दिए थे बिल्कुल सही दिए थे दोस्तों। अब दूसरा क्वेश्चन है फाइंड द लार्जेस्ट fraction, यानी कि सबसे बड़ी भिन्न ज्ञात करें। सबसे बड़ी भिन्न ज्ञात करना है दोस्तों, तो अब यहाँ पर आप देखो क्या एलसीएम मेथड लग रही है, नहीं लग रही है, क्योंकि बहुत पास पास की संख्या सात छः आठ पाँच, ठीक है, तो एलसीएम मेथड नहीं लग सकती। अब इसमें हम डिफरेंस मेथड आसानी से निकाल सकते हैं, क्योंकि सात में से छः गए तो एक, ठीक है, छः में से पाँच गए तो एक, आठ में से सात गए तो एक, और पाँच में से चार गए तो एक। अब जब इन, इन सब का एलसीएम निकालेंगे तो क्या आएगा, एक ही आएगा। तो इसके बट्टे में जो ऊपर संख्या हम ऐसे कैसे लिख देते हैं, छः का छः, पाँच का पाँच, सात का सात और चार का चार, ठीक है। अब जब संख्या नीचे की समान होती है तो क्या होता है दोस्तों, छोटी संख्या छोटी हो जाती, छोटी संख्या का जो fraction होता है वो छोटा हो जाता है और बड़ी संख्या का जो fraction होता है वो बड़ा हो जाता है। आपसे क्या पूछा था, लार्जेस्ट fraction, तो लार्जेस्ट fraction क्या हो जाएगा दोस्तों, सात बटे आठ आपका आंसर हो जाएगा। अगर आपसे यहाँ से छोटी वाली पूछते तो छोटी वाली क्या हो जाती, चार बटे पाँच। बस इतना करना होता है दोस्तों, ठीक है। उम्मीद करता हूँ आप सभी ने जो आंसर्स दिए थे वो सभी सही, सही हैं होंगे। आने वाले टाइम में भी आप लगातार इसी तरीके से सॉल्व करते रहेंगे क्वेश्चन। चलिए दोस्तों, तो आज के हम क्वेश्चंस उठाते हैं और सॉल्व करते हैं, देखें आज के क्वेश्चंस किस प्रकार। तो आज का क्वेश्चन है find the smallest number of six digit which is exactly divisible by 108। Hindi में क्वेश्चन है, छह अंकों की सबसे छोटी संख्या क्या है जो 108 से विभाजित हो सके। तो दोस्तों आपको इसमें सोचने की क्षमता जो है अपनी बढ़ानी पड़ेगी और वो एक ही तरीके से बढ़ सकती है मैथ्स में बार बार प्रैक्टिस करने पर। तो दोस्तों सबसे छोटी संख्या पूछी थी छह अंकों की, तो छह अंकों की सबसे छोटी संख्या क्या होती है दोस्तों, एक लाख, है ना, यही होती है। तो एक लाख जो होगी वो सबसे छोटी छह अंकों की संख्या होगी, क्योंकि इससे छोटी क्या हो जाएगी दोस्तों, पाँच अंकों की सबसे बड़ी संख्या कौन सी, निन्यानवे हजार नौ सौ निन्यानवे। इसलिए छह अंकों की सबसे छोटी संख्या क्या होगी, एक लाख। अब आपसे क्या बोला जा रहा है कि छह अंकों की सबसे छोटी संख्या क्या है जो 108 से विभाजित हो सके। तो हमको इसको क्या करना पड़ेगा, 108 से डिवाइड करना पड़ेगा, ठीक है। इसी तरीके से डिवाइड करते दोस्तों, तो 108, 1 लाख को डिवाइड करेंगे हम 108 से, तो 108 नाइन जा नाइन सेवेंटी टू, ठीक है। अब हम जब इसको माइनस करेंगे तो बचेगा 28, फिर एक शून्य नीचे उतारेंगे, फिर 108 दूना कितना हो जाएगा 216। अब हम जब दो, दो सौ अस्सी में से 216 माइनस करेंगे तो बचेगा आपका छः चौंसठ, ठीक है। फिर एक शून्य उतरेगा, फिर 108 पंजे कितना हो जाएगा 540, ठीक है। अब हम जब इसको माइनस करेंगे तो बचेगा 100, ठीक है। दोस्तों अब मेरे को एक बात बताओ, रिमाइंडर बच रहा है 100, हमें और कितना चाहिए था 108 में इससे डिवाइड करने पे? आप खुद देखिए 108 आ रहा है, इधर कितना आ रहा है 100 आ रहा है, यानी हमें कितना ज्यादा चाहिए था 108 में से 100 माइनस करेंगे तो कितना बचेगा 8, यानी हमें कितना ज्यादा चाहिए था, केवल 8 और चाहिए होता है यहाँ पे, यानी कि यहाँ पे 108 होता तो ये पूरी तरीके से डिवाइड हो जाता। तो हमें केवल क्या चाहिए 8। तो कैसे आए हैं 8 दोस्तों, तो 108 में से आपको ये 100 जो है वो क्या कर देना है, घटा देना है, यानी कि माइनस कर देना है। तो कितना बचेगा आपके पास 8, यानी कि हमें 1 लाख में और कितना चाहिए था कि आपका जो है ये संख्या 108 से विभाजित हो सके, तो कितना 8, तो 8 किसमें जोड़ देंगे दोस्तों, 1 लाख में। तो हम इसको भी ट्राई करके देखते हैं कि कहीं हमारा आंसर गलत तो नहीं है। तो हम 1 लाख में 8 जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा एक लाख आठ। अब हम इसको विभाजित करेंगे किससे, 108 से, तो वही का वही आएगा शुरुआत में, तो वन हंड्रेड नाइन जा नाइन सेवेंटी टू, ठीक है। तो जब हम इसे माइनस करेंगे तो बचेगा 280, फिर वन हंड्रेड टू जा वन हंड्रेड एट टू जा कितना हो जाएगा टू वन सिक्स। अब हम इसे जब माइनस करेंगे तो कितना बचेगा, छः। तो जब आप यहाँ पे उतारेंगे तो क्या बचेगा 648, ठीक है। अब 108 छंग यानी कि 108 सिक्स जा करेंगे तो कितना हो जाएगा 648, ठीक है। यानी कि पूरा का पूरा क्या हो गया दोस्तों, कैंसिल हो गया, ठीक है। तो इस तरीके से आपको ये क्वेश्चन सॉल्व करना है, यानी कि ये पूरा सॉल्व हो गया, मतलब ये छह अंकों की सबसे छोटी संख्या है, छह अंकों की सबसे छोटी संख्या है जो 108 से आसानी से विभाजित हो जाएगी, यानी कि ऐसी छोटी संख्या छह अंकों की जो 108 से विभाजित हो सके तो कौन सी है दोस्तों, एक लाख आठ, ठीक है।
उम्मीद करता हूँ आपको ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा आसान तरीके से, ठीक है। इसी तरीके से सारे क्वेश्चन करने होते हैं एग्जाम में। अब मैं आपको होमवर्क के लिए क्वेश्चन दे रहा हूँ दोस्तों, इसी प्रकार का है। क्वेश्चन है find the smallest number of five digit which is divisible by 221। Hindi में बोल रहा हूँ, पाँच अंकों की सबसे छोटी संख्या क्या है जो 221 से विभाजित है, ठीक है। यानी इस बार आपको पाँच अंकों की सबसे छोटी संख्या पूछी है जो किससे डिवाइड हो जाए, 221 से। तो दोस्तों आपको इसका आंसर जो है वो कमेंट बॉक्स में हमको कमेंट में प्रोवाइड करना है, ठीक है, ताकि हम आपका आंसर जो है वो चेक कर सकें। दोस्तों सॉल्व करने का आपको तरीका पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करें, आगे शेयर करें और वैकेंसीज और पढ़ाई से रिलेटेड वीडियोस की जानकारी पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर प्रेस करें ताकि सारे नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर मिल सकें। चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं अगली क्लास में। थैंक यू फ्रेंड्स, जय श्री महाकाल।